जय माता दी दोस्तों, world best magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, नवरात्रि को हिंदू धर्म के पर्वों में से मुख्य पर्व माना जाता है, जिसे पूरे देश में बहुत ही श्रद्धा और उल्लास के साथ मनाया जाता है। नवरात्रि देवी दुर्गा को समर्पित पर्व है, जिसमें माँ दुर्गा के नौ अलग-अलग स्वरूपों की पूजा की जाती है, जिन्हें हम नवदुर्गा कहते हैं। ये पर्व अश्विन माह के शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा तिथि से शुरू होकर अश्विन माह के शुक्ल पक्ष की नौवीं तिथि तक चलता है। ये शरद ऋतु में आते हैं, इसीलिए इन्हें शारदीय नवरात्र कहा जाता है। तो दोस्तों, आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे कि शारदीय नवरात्रि साल कब शुरू होंगे और कब समाप्त होंगे और कलश स्थापना करने का शुभ मुहूर्त क्या रहेगा, क्योंकि कलश स्थापना हमेशा शुभ मुहूर्त देखकर ही करनी चाहिए। इसके अलावा आपको इस वीडियो में हम बताएंगे अष्टमी, नवमी और दशहरा कब मनाया जाएगा, क्योंकि इन तिथियों को लेकर लोगों में संशय बना रहता है। साथ ही हम आपको बताएंगे कि कन्या पूजन और हवन आपको किस दिन करना है। इसके अलावा नवरात्रि व्रत का पारण और दुर्गा विसर्जन कब किया जाएगा, ये भी बताऊंगी। लेकिन अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें। साथ ही इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, नवरात्रि के नौ दिनों में माँ दुर्गा के अलग-अलग स्वरूपों की उपासना की जाती है। मान्यता है कि नवरात्रि के दौरान विधि विधान से पूजा अर्चना करने पर माता रानी अपने भक्तों पर विशेष कृपा बरसाती हैं। माँ दुर्गा को प्रसन्न करने के लिए भक्त नौ दिनों का उपवास भी रखते हैं। आपको बता दें कि इस बार किसी भी तिथि का क्षय नहीं हो रहा है। इस बार पूरे पूरे नौ नवरात्रि पड़ेंगे। इसके साथ ही इस बार नवरात्रि पर कई शुभ संयोग भी बन रहे हैं। आपको बता दें कि नवरात्रि के पहले दिन कलश स्थापना की जाती है। कलश स्थापना करने से घर में सकारात्मकता का वास होता है और घर में खुशहाली आती है। घट स्थापना के साथ ही कुछ भक्त नौ दिनों तक अखंड ज्योति भी जलाते हैं और ध्वजारोपण भी करते हैं। तो चलिए जानते हैं कि साल 2024 में शारदीय नवरात्र कब शुरू होंगे और कब समाप्त होंगे। तो आपको बता दें कि शारदीय नवरात्र की शुरुआत 3 october 2023 दिन गुरुवार को हो जाएगी और शारदीय नवरात्र की समाप्ति 12 october 2024 दिन शनिवार को होगी। और प्रतिपदा तिथि की शुरुआत 3 october 2023 की प्रातःकाल बारह बजकर अठारह मिनट पर होगी और प्रतिपदा तिथि की समाप्ति 4 october 2023 की प्रातःकाल दो बजकर अट्ठावन मिनट पर होगी। और बात करें कलश स्थापना के शुभ मुहूर्त की, तो कलश स्थापना करने का शुभ मुहूर्त 3 अक्टूबर को सुबह छः बजकर पंद्रह मिनट से लेकर सुबह सात बजकर बाईस मिनट तक रहेगा।
इस शुभ मुहूर्त की कुल अवधि एक घंटा छः मिनट की रहेगी और इस दिन अभिजीत मुहूर्त सुबह ग्यारह बजकर छियालीस मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर तैंतीस मिनट तक रहेगा। और दुर्गा अष्टमी का पर्व 11 october 2024 दिन शुक्रवार को मनाया जाएगा और दुर्गा नवमी 12 october 2023 दिन शनिवार को मनाई जाएगी। इस दिन माँ सिद्धिदात्री की पूजा अर्चना होगी और इसी दिन हवन और कन्या पूजन का आयोजन भी किया जाएगा। दोस्तों, कुछ लोग नवमी तिथि को ही हवन और कन्या पूजन के बाद नवरात्रि व्रत का पारण कर लेते हैं, तो वहीं कुछ लोग दसवीं तिथि में व्रत का पारण करते हैं। और इस बार विजयादशमी का पर्व भी 12 october 2024 दिन शनिवार को ही रहेगा। इसी दिन नवरात्रि व्रत का पारण भी किया जाएगा और दुर्गा विसर्जन 13 october 2024 दिन रविवार को किया जाएगा। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में जय माता दी ज़रूर लिखें और अगर आपका कोई सवाल है तो उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछ लें और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।